NUCLEOSOME, NUCLEOSOME यानी डीएनए की पैकेजिंग। डीएनए की पैकेजिंग यूकैरियोटिक सेल के अंदर, यूकैरियोटिक कोशिका के अंदर किस तरह से होती है, उस पैकेजिंग को हम कहते हैं NUCLEOSOME. बिल्कुल वैसे ही है कि आपके पास में एक बैग है, उस बैग के अंदर आप आपके कपड़े कैसे रखते हो, सिस्टमेटिकली रखते हो या किस तरीके से आप कपड़ों को उस बैग में पैक करते हो, तो वो क्या हो गया, पैकेजिंग। तो वैसे ही हमारा जो न्यूक्लियस होता है, उस न्यूक्लियस में डीएनए कैसे पैक्ड है उसको हम क्या बोलेंगे, पैकेजिंग। सबसे इंपॉर्टेंट है कि डीएनए की लंबाई 2.2 मीटर होती है। डीएनए की लंबाई 2.2 मीटर है और डीएनए में फास्फोरिक अम्ल पाया जाता है। इस कारण डीएनए पे कौन सा चार्ज होता है, नेगेटिव। डीएनए जो होता है ऋणात्मक आवेशित होता है। अब बात आती है केंद्रक की। डीएनए केंद्रक में पाया जाता है जिसको हम न्यूक्लियस कहते हैं। केंद्रक का आकार बहुत छोटा होता है, तो डीएनए तो 2.2 मीटर लंबा है, डीएनए बहुत लंबा है, केंद्रक बहुत छोटा है। तो क्वेश्चन ये हो गया कि इतने छोटे से केंद्रक में इतना बड़ा डीएनए कैसे पैक्ड होता है। मतलब आप ये मान सकते हो कि आपका जो बैग है वो बहुत छोटा है और उसके अंदर आपको बहुत सारे कपड़े एडजस्ट करने हैं, पैक्ड करने हैं। कहीं आप बाहर जा रहे हो तो कैसे आप इतने सारे कपड़े उस छोटे से बैग में एडजस्ट कर लेते हो और फंसा फंसा के डालते हो, कैसे भी डालते हो, तो वो क्या हो गया, उसकी पैकेजिंग हो गई। तो सबसे इम्पोर्टेंट ये होता है केंद्रक में एक क्षारीय प्रोटीन होता है, हिस्टोन प्रोटीन। क्षारीय का मतलब हो गया बेसिक। बेसिक एक प्रोटीन होता है, उसका नाम क्या है, हिस्टोन प्रोटीन। और ये प्रोटीन जो होता है पॉजिटिव चार्ज होता है, धनावेशित होता है। तो हमने क्लियर कर लिया कि जो डीएनए होता है उस पर तो कौन सा होता है, नेगेटिव चार्ज होता है, और न्यूक्लियस के अंदर जो प्रोटीन होता है हिस्टोन, उस पर कौन सा होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है। तो हमें पता है पॉजिटिव किसको अट्रैक्ट करेगा, नेगेटिव को। तो ये हिस्टोन प्रोटीन जो होता है ये आठ तरह के हिस्टोन होते हैं। यहाँ देखो एच वन लिखा हुआ है, ऐसे ही एच टू, एच थ्री, ऐसे आठ होते हैं। तो आठ को हम क्या बोलते हैं, ऑक्टा, इसलिए इसको बोलते हैं हिस्टोन ऑक्टेमर। और ये ग्रीन कलर का जो दिख रहा है वो हिस्टोन ऑक्टेमर हो गया। और इस ग्रीन कलर के हिस्टोन ऑक्टेमर पे जो रैप्ड हुआ हुआ दिख रहा है आपको पतला सा, वो क्या है, डीएनए। तो ये पूरा जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हो जो एनसीईआरटी में भी है, ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, NUCLEOSOME को।
तो हम एक डिफाइन बना सकते हैं, अगर आपसे पूछा जाए NUCLEOSOME क्या है, ऋण आवेशित डीएनए धनावेशित हिस्टोन प्रोटीन के लिपट कर जो संरचना बनाता है उसे NUCLEOSOME कहते हैं। या फिर मैं बोल सकता हूँ negatively charge DNA hold by the positively charge histone protein known as nucleosome. और ये NUCLEOSOME आपको केवल देखने को मिलेगा कौन सी सेल में, यूकैरियोटिक सेल के अंदर आपको ये पैकेजिंग देखने को मिलेगी।